तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने वाला हूं जियो के सभी रिचार्ज प्लान महंगे हो चुके हैं, तो यहां पर एफआरसी भी बदल चुकी है। तो अगर आप लोग एक जियो के रिटेलर हो तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि यहां पर अगर आप लोग नया सिम कार्ड खोलते हो जियो का तो आप लोगों को उस पर कितना कमीशन मिलेगा अब। और दोस्तों अगर आप लोग एमएनपी करते हो तो उस पर आप लोगों को कौन सी एफआरसी पर कितना कमीशन मिलेगा। तो आज की वीडियो आप लोग कंप्लीट देखो, डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके जाना और अगर आप चैनल में नए हो सब्सक्राइब कर देना। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे, अगर आप लोग जियो का नया सिम कार्ड खोलते हो तो आप लोगों को कौन सी एफआरसी पर कितना कमीशन मिलेगा। सबसे पहली एफआरसी आती है वन सेवेंटी नाइन रुपए की। इसमें कोई भी आप लोगों को प्राइम की जरूरत नहीं है, प्राइम कंपनी की तरफ से फ्री दिया जा रहा है। और जो भी एक सौ उनासी वाली एफआरसी में जो भी कस्टमर को बेनिफिट दिया जाता है वो मैं आपको यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। तो यहाँ पर एक सौ उनासी वाली अगर आप लोग एफआरसी करते हो नया सिम कार्ड खोलने पर तो आप लोगों को यहाँ पर साठ रुपए का कमीशन मिलेगा। वहीं आती है दो सौ नौ रुपए वाली एफआरसी, अगर आप इससे यहाँ पर नया सिम कार्ड खोलते हो तो आप लोगों को इस पर भी साठ रुपए का कमीशन मिलेगा। और यहाँ पर तीसरी एफआरसी आती है दो सौ उनतालीस रुपए की, अगर आप इससे नया सिम कार्ड खोलेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एक सौ तैंतालीस रुपए का कमीशन मिलेगा। और यहाँ पर चौथी एफआरसी आती है दो सौ निन्यानवे रुपए की, अगर आप इससे नया सिम कार्ड खोलोगे इस पर भी आप लोगों को एक सौ तैंतालीस रुपए कमीशन मिलेगा। तो दोस्तों अभी तो आप लोग यहाँ पर जियो में इन चार एफआरसी से ही नया सिम कार्ड खोलना, और आप लोग जब भी यहाँ पर एक्टिवेशन नया सिम कार्ड खोलते हो तो आप लोगों को यहाँ पर पेड एक्टिवेशन करना है। जैसे ही आप लोगों का एक्टिवेशन कंप्लीट होगा, नया सिम कार्ड जैसे ही खुलेगा उस नंबर पर जैसे ही टेली वेरिफिकेशन होगा तो आपको यहाँ पर नया सिम कार्ड का कमीशन तुरंत मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं इन्हीं एफआरसी से अगर आप लोग एमएनपी करते हो तो आप लोगों को कौन सी एफआरसी पर कितना एमएनपी का कमीशन मिलेगा। तो पहले आती है एक सौ उनासी वाली एफआरसी, अगर आप इससे एमएनपी करते हो इस एफआरसी से तो आप लोगों को यहाँ पर एमएनपी का कमीशन एक सौ अड़तीस रुपए मिल जाएगा। वहीं यहाँ पर दूसरी एफआरसी आती है दो सौ नौ रुपए की, अगर आप इससे एमएनपी करते हो तो आप लोगों को इस पे भी यहाँ पर एक सौ अड़तीस रुपए का कमीशन मिलेगा। और यहाँ पर तीसरी एफआरसी आती है दो सौ उनतालीस रुपए की, अगर आप इससे एमएनपी करते हो तो आप लोगों को यहाँ पर दो सौ बीस रुपए का कमीशन मिल जाएगा। और यहाँ पर चौथी एफआरसी आती है दो सौ निन्यानवे रुपए की, अगर आप इससे एमएनपी करते हो तो आप लोगों को दो सौ अट्ठाईस रुपए का कमीशन मिल जाएगा। और आपको ध्यान रखना है जब भी आप लोग एमएनपी करो तो यहाँ पर पेड एमएनपी करना, जैसे ही यहाँ पर पोर्ट किया नंबर चालू हो जाता है उसका टेली वेरिफिकेशन होगा तो आपको यहाँ पर तुरंत एमएनपी का कमीशन मिल जाएगा। तो दोस्तों यही थी जियो की न्यू एफआरसी जिसमें आप लोगों को एक्टिवेशन और एमएनपी का कमीशन इतना मिलने वाला है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय।